आज के वीडियो में यहाँ पे हम देखने वाले कि klever exchange अगर आप यूज़ करते हो, klever exchange या फिर klever wallet, अगर आप ये 2 चीज़ें आप यूज़ करते हो और आपको klever wallet के ऊपर कोई आपको दिक्कत आती है या फिर klever exchange के ऊपर आपको कोई दिक्कत आती है, यूज़ करते समय कोई भी आपको प्रॉब्लम्स आते हैं, तो klever support team को आप कैसे कांटेक्ट कर सकते हो, सपोर्ट टीम से आप कैसे यहाँ पे, अ, उसको उनको मैसेज कर सकते हो आपका सारा प्रॉब्लम हो, तो इसके ऊपर सारा आपको हेल्प किया जाएगा। तो इसके लिए एक प्लेटफॉर्म है, इस प्लेटफॉर्म का नाम है klever dot zendesk dot com. इस वेबसाइट के ऊपर आपको आना है और आपको klever support के ऊपर आना है। और जैसे klever support के ऊपर आप आते हो, नीचे इन्होंने दिया है सबमिट अ रिक्वेस्ट, आपको कौन से टाइप के क्वेरी यहाँ पे रिक्वेस्ट आपको करवा, करवाना है अगर आपको हेल्प चाहिए तो। Please understand that we can only assist with issue directly related to the Klever wallet and Klever exchange. Klever wallet और klever exchange related ही जो भी आपको इशू रहेगा, प्रॉब्लम रहेगा, वही इनको यहाँ पे आपको क्वेरी आपको यहाँ पे पूछना है, आपको इनको मैसेज करना है। Request with the current category will be processed faster. First request will generally be proceed in 1 to 12 hours. आपकी जो रिक्वेस्ट आपने की है, एक से एक घंटे से लेके 12 घंटे के अंदर आपका वो सॉल्व किया जाएगा। वैसे देखा जाए तो जल्दी एक से 2 घंटे में भी कभी भी सॉल्व होता है। If you request is related exchange और वॉलेट, आपकी रिक्वेस्ट एक्सचेंज और रिलेटेड वॉलेट के रिलेटेड होगी कोई, तो please mention the directly, directly उनको मेंशन करवाना है कि सर, अ, एक्सचेंज और वॉलेट के रिलेटेड यहाँ पे, अ, हमारे यहाँ पे क्वेरी, जो भी आपकी रिक्वेस्ट रहेगी वो सारा आपको इंग्लिश में ही टाइप करवाना है, हिंदी में टाइप नहीं करवाना है। मोस्टली प्रेफर करो English language. Klever will never ask you the transfer to any address to provide any private information for any reason. Klever कोई आपका घर का एड्रेस या फिर सारी चीज़ें आपको नहीं पूछते कि आपको यहाँ पे हमें मेल करो या फिर कुरियर करो, कुछ भी नहीं, आपका पर्सनल एड्रेस कोई भी नहीं पूछता। If you are asked to do so please be aware of fraud. Okay, frauds बहुत हो रहे हैं, स्कैम हो रहे हैं। ओके, कोई भी आपको कॉल करेगा बोले klever की तरफ से हम बोल रहे हैं आपका मैनोमैनिक की बताओ, आपका मुझे वॉलेट का जो 12 फ्रेज है वो बताओ तो आपका प्रॉब्लम सॉल्व होगा। बिल्कुल नहीं, ये कोई फ्रेज और मैनोमैनिक की कोई भी नहीं मांगता, ये ध्यान में रखो। Never share your private information such as your, uh, private key and mnemonic key. जैसे मैंने अभी आपको बताया, प्राइवेट की जो रहती है, जब आपने klever wallet आपने इंस्टॉल किया रहता है तब जाके आपको यहाँ पे 12 फ्रेज मिलते हैं, आपकी जो सिक्योरिटीज आपके, अ, पासवर्ड रहता है और आपके मैनोमैनिक की रहती है वो आपको देना ही नहीं। साथ में एक्सचेंज है, समझो आप एक्सचेंज के ऊपर रजिस्टर, रजिस्टर हो klever exchange के ऊपर, तो आपका खुद का आईडी या फिर पासवर्ड इनको नहीं देना है। The supported language currently is in English, other language like Germany, French, Dutch, Indonesia and Hindi. Hindi language, तो हिंदी लैंग्वेज भी प्रेफर करेंगे ये, आप इनको हिंदी में भी मेल कर सकते हो। तो मोस्टली मैं बोलूँगा इंग्लिश में ही करो अगर आपको इंग्लिश आती है। इंग्लिश नहीं आती तो आप हिंदी में कर सकते हो। आप हिंदी में, मैंने इससे पहले तो खुद ने नहीं किया है, तो हिंदी में करके देखो इनका रिप्लाई आता है तो। अगर नहीं आता तो मोस्टली इंग्लिश लैंग्वेज प्रेफर करो।
ओके, इंग्लिश नहीं, आपको हिंदी नहीं, आपको इंग्लिश नहीं आती तो क्या करवाना है, सबसे पहले हिंदी में टाइप करो, कहाँ पे भी टेक्स्ट, जो टेक्स्ट मास्टर रहते हैं वहाँ पे हिंदी में टाइप करो, वो कॉपी करो जो आपको हिंदी में बोलना है, और बाद में जाओ आप गूगल के ऊपर डालो Hindi text to English text converter. तो जैसे वहाँ पे जाते हो वहाँ पे हिंदी सारा जो हिंदी के, हिंदी का जो कॉलम है वहाँ पे हिंदी का सारा पैराग्राफ वहाँ पे पेस्ट करो, वैसे ही उसको पेस्ट करते हो वैसे इंग्लिश में उसका कन्वर्ट हो जाता है, और वो इंग्लिश जो कन्वर्ट हुआ है जो आपका मैटर है उसको कॉपी करके वहाँ पे पेस्ट करो, ईजी। यहाँ पे आपका जो इशू है, प्रॉब्लम है, वो यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना है। जैसे मुझे इशू यहाँ पे आप I have a question, my stake K L V is locked, okay, stake staking K L V के बारे में जो टोकन है उसके बारे में प्रॉब्लम है, माई स्वैपिंग के बारे में प्रॉब्लम है आपका, गूगल टू एफ ए आपका प्रॉब्लम हो चुका है, Google two F A issue, Klever exchange reset account, तो यहाँ पे कोई भी आपका इशू हो सकता है। तो आपका अगर कॉमन इशू है तो यहाँ पे माई क्वेश्चन के ऊपर क्लिक करो, स्वैपिंग के रिलेटेड तो स्वैपिंग के ऊपर क्लिक करो, ओके। यहाँ पे जैसे सिलेक्ट करते हो वैसे नीचे जाना है आपका, यहाँ पे ईमेल आईडी आपको मेंशन करना है, जो भी आपका आ, कोई भी ईमेल आईडी रहने दो, कौन से ईमेल आईडी के ऊपर आपको यहाँ पे कन्वर्जेशन चाहिए, तो आपको यहाँ पे ईमेल आईडी डालो। ईमेल आईडी के बाद में आपको यहाँ पे क्या डालना है, आपका टॉपिक डालना है। तो टॉपिक क्या आपका स्वैपिंग के थ्रू है, एक्सचेंजर के रिलेटेड प्रॉब्लम है, क्लेवर चेन सेंड सेंड आपने कोई कॉइन सेंड किया या फिर किसी को वॉलेट से कॉइन सेंड किए, सेंड नहीं हुए, पोर्टफोलियो, मेरा स्वैप के रिगार्डिंग प्रॉब्लम है, तो स्वैप फेल्ड हो चुका है मेरा, ओके, स्वैप फेल्ड हो चुका है, अभी तक जो स्वैपिंग हुआ नहीं है। सब्जेक्ट यहाँ पे डालना है, क्या रिलेटेड आपका सारा प्रॉब्लम जो हुआ है उसका आपको यहाँ पे सब सब्जेक्ट डालना है सब कुछ। स्वैप का आईडी, तो स्वैप आईडी क्या होता है वो आपको मैं डायरेक्टली लेके चलता हूँ यहाँ पे, जो what is the swap ID, तो यहाँ पे सारी डिटेल्स आपको स्वैप के बारे में दी गई है। How to share failed swap details with Klever support, यहाँ पे सीधा बताया गया है आपको कैसे आपकी सारी डिटेल्स यहाँ पे देनी है, स्टेप बाय स्टेप इन्होंने बताया सारा। When your swap fail you have to contact Klever support by opening the ticket at, ये आपको वेबसाइट ओपन करना है, ओके, क्लेवर जेनडेस्क का। For Klever support terms to check your swap they need to following information. First आपको क्या करना है, the transaction hash of the swap, जो आपका स्वैप आपने किया है उसका ट्रांजेक्शन का हैश रहता है, वो हैश आपको वहाँ पे ट्रांजेक्शन के यहाँ पे जाके आपको डिटेल चेक करनी है, उसका वहाँ पे हैश रहता है, वो कॉपी करना है। उसके बाद में स्वैप आईडी आपको वहाँ से लेना है, okay. The sending address, that wallet address from your send your token, आपका जो वॉलेट एड्रेस है टोकन वॉलेट का, क्लेवर का, ओके, वो जो टोकन वॉलेट का जो सेंडिंग का एड्रेस है बी बी पी ट्वेंटी का, आपका जो klever wallet का जो खुद का एड्रेस है, ओके, वो एड्रेस आपको वहाँ से लेना है। To to obtain the transaction hash, the swap ID and the sending address of the swap, यहाँ पे पूरी प्रोसीजर प्रोसीजर दी गई है, वो आपको सारी प्रोसीजर यहाँ पे आपको देखनी। डायरेक्टली यहाँ पे how to share failed swap details with Klever support, यहाँ पे डायरेक्टली गूगल के ऊपर आप डाल सकते हो और सारी डिटेल्स आप ले सकते हो, ओके। फिर से मैं मिनिमाइज करता हूँ।
सो यहाँ पे सब्जेक्ट क्या डालना है आपको मैंने बताया, स्वैप आईडी क्या डालना है वो बताया, हैश ट्रांजेक्शन का जो हैश रहता है वो यहाँ पे आपको पेस्ट करना है। सेंडिंग वॉलेट एड्रेस, आपका जो वॉलेट का एड्रेस रहता है वो यहाँ पे सेंड करना है। सेंडिंग वॉलेट का एड्रेस, ओके, वो वॉलेट का एड्रेस आपको वहाँ पे मिलेगा, वो आपको यहाँ पे देना है। रिसीविंग वॉलेट एड्रेस, आपने जो आपने सेंड किया है, ओके, उसका वॉलेट एड्रेस और रिसीविंग का वॉलेट एड्रेस, ये दोनों भी वॉलेट एड्रेस आप यहाँ पे दे सकते हो। बाद में डिस्क्रिप्शन, डिस्क्रिप्शन में आपको यहाँ पे पूरा मेंशन करना है, आपने कौन से वॉलेट एड्रेस से उनको सेंड किया, तो वो वॉलेट का रिसीविंग एंड सेंडिंग एड्रेस यहाँ पे दोनों भी पेस्ट करने और यहाँ पे पूरा मैटर आपको यहाँ पे लिख देना कि क्या क्या हुआ है, सारी चीज़ें, ओके। और यहाँ पे अटैचमेंट में आपको वो स्क्रीनशॉट भेजना है जहाँ पे आपने स्वैप किया है, वो मैटर आपको स्क्रीनशॉट करके यहाँ पे ऐड फाइल करनी है और यहाँ पे डायरेक्टली आप सबमिट कर सकते हो। जैसे सबमिट करते हो वैसे आपको एक घंटे से लेके बारह घंटों के बीच में आप यहाँ पे जो ईमेल आईडी इनको दे रहे हो, ओके, तो ईमेल पे, ईमेल आईडी के ऊपर आपको उनकी तरफ से मेल आता है, पूरा मेल आपको वहाँ पे मिलेगा कि आपका प्रॉब्लम कब सॉल्व होगा, कैसे होगा, सारी चीज़ें। तो बाद में आपको यहाँ पे नहीं आना है, आपको उनके साथ में कांटेक्ट में रहना है, वो ईमेल के थ्रू, ईमेल पर ही आप उनके साथ कांटेक्ट में रह सकते हो, ओके। बार बार ये जेनडेस्क की वेबसाइट के ऊपर आने की ज़रूरत नहीं रहती। सो गाइज, अभी वाले वीडियो में हमने देखा कि klever के ऊपर कोई भी एक्सचेंजर रिलेटेड या फिर टोकन वॉलेट रिगार्डिंग कोई भी प्रॉब्लम होता है तो उसको कैसे फेस किया जाए। सो ये जेनडेस्क की जो वेबसाइट है klever की, उसके ऊपर आके आप ये पूरा सॉल्ट आउट कर सकते हो। सो गाइज, आशा करता हूँ आज का वीडियो बहुत आपको पसंद आया रहेगा। वीडियो अगर पसंद आया रहेगा तो डेफिनेटली इस वीडियो को लाइक करो, चैनल को एक बार सब्सक्राइब करो ताकि आने वाले सारे के सारे वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक टाइम टू टाइम पहुँचते रहे। सो गाइज, फिर मिलेंगे किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।